तो दोस्तो उल्लू ने रिती रिवाज वेब स्रीज के नए एपिसोड मनमर जी का ओफीशल टीजर अपने यूटूब चैनल पर रिलीस कर दिया है बता दो दोस्तो इस वेब स्रीज को उल्लू अपने ओटेटी प्लेटफॉर्म पर 13 जुलाई को रिलीस करेगा निती रिवाज उल्लू की एक बहतरीन वेब स्रीज है इसके सभी एपिसोड दर्सको द्वारा काफी पसंद किये जाते हैं इस वेब स्रीज में दर्सको को मस्ती के साथ साथ नए नए कहानिया और नए नए रिवाज देखने के लिए मिलते हैं और इसलिए आज हम मनमरजी वेब सेरीज के ओफिसल टीजर का रिवियू करने वाले हैं दोस्तो वेब सेरीज की सुरुवात होती है और एक पती पतनी अपनी साधी की पहली रात एंजॉय करते हुए नजर आते हैं उसके अगले दिन गाउवाले चर्चा करने लगते हैं कि जिनकी साधी हुई है क्या उन्होंने नए जोडे को सिलेक्ट किया या नहीं बतातो दोस्तो उस गाउव का एक रिवाज होता है कि साधी के बाद पती और पतनी को नए लड़के लड़की को चुनना होता है ताकि अपनी इच्छा पुर्वक वह मस्ती कर सके और साथ ही साथ उस गाउव का रिवाज यह भी होता है कि लड़का और लड़की चुनने के बाद अगर वह किसी और के साथ मस्ती करते पकड़ा गया तो उसे बहुत बड़ी सजा दी जाती है काफी सोचने के बाद नई नवेलन दुलन अपने देवर का नाम गाउवालो को अपने लिए देती है और वह अपने देवर को कहती है कि हमारे पती ही परमेशवर है इसलिए हमारे बीच में वो सब कभी नहीं होगा पर देवर बाबी के साथ मस्ती करने के लिए काफी उतावला होता रहता है और वह बाबी को भाईया के साथ मस्ती करते वक्त चोरी चोरी देख भी रहा होता है जिसके बाद लड़की की दननद लड़की को ताना मारती है और कहती है कि भावी चलन के हिसाब से लड़के को सिलेक्ट करना ही काफी नहीं होता है बलकि उसके साथ मस्ती करने पड़ती है इसके बाद लड़की काफी ससवर के देवर के सामने जाती है और कुछी समय बाद देवर को मना कर उसके साथ मस्ती करने लगती है और कुछी दिनों बाद लड़की एक अंजान मर्द के साथ खेत में मस्ती करते हुए नजर आती है तो दोस्तो वो अन्यान मर्द कौन था और लड़की को गाउं के अनुसार सजा मिलेगी या नहीं है तो आपको वेब स्रीज देखने के बाद ही पता चलेगा अगर आपने वेब स्रीज को ओफिशल टीजर नहीं देखा है तो आप जाकर उल्लो के यूटूब चैनल पर देख सकते हैं दोस्तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा कि आप रितिरीवाज मनमर जी वेब स्रीज को देखने के लिए कितने एकसाइटेड हैं वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें वेब स्रीज से जुड़ी अन्य जानकारी के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और हमारे साथ बने रहें धन्यवाद